गुजरात की पुरान उनिवर्सिटी में जल्द ही सिनेट और सिंडिकेट की चुनाव पर ब्रेक लग जाएगा राजी की उनिवर्सिटी में एक सिस्टम बनाने के लिए भुपेंद्र पटल सरकार कॉमन उनिवर्सिटी बिल लेकर आ रही है इससे क्या होगा फाइदा क्या सिंडिकेट में से मिलते युवा निता बंध हो जाएंगे इस दिशा में क्या सरकार की है सोच देखते रिपोर्ट अंदर की बात में गुजिरात के भुपेंद्र पटल सरकार विदान सबा के मांसून सत्र में कॉमन उनिवर्सिटी बिल पेश कर सकती है राज्य की उनिवर्सिटी में एक समानता लाने के लिए सरकार की तरफ से इस बिल को ड्राफ्ट किया जा रहा है अगर विदान सभा में यह बिल पास होता है तो राज्य की पुरानी युनिवरसिटी में सिंडिकेट और सिनेट सदस्यों की व्यावस्ता खत्म हो जाएगी इसके स्थान पर बॉर्ड ओफ गवर्नांस या बॉर्ड ओफ मैनेजमेंट की व्यावस्ता की जाएगी इन बॉर्ड के सदस्यों का चुनाव सिनेट और सिंडिकेट के सदस्यों की तरह चुनाव से नहीं होगा बलकि इसकी नियुकती सरकार की तरब से की जाएगी ऐसे में राज्य की पुरानी युनिवरसिटी में होने वाले सिनेट और सिंडिकेट के चुनाव खत्म हो जाएगे राज्य की GTU, गुजरात तक्निकी विश्व विध्यालय जैसी नई इनिवर्सिटी में सिनेट और सिंडिकेट नहीं है वडोद राकी, महराजा सयाजी राव यिनिवर्सिटी, गुजरात यिनिवर्सिटी, विर नर्मद साउथ गुजरात यिनिवर्सिटी जैसे पूराने विश्व विध्यालयों में अभी भी सिनेट और सिंडिकेट सदस्य होते हैं, इनमें काफी सदस्यों का चुनाव होता है, वाटिंग के बाद इन्हें चुना जाता है, कुछ सिनेट और सिन्डिकेट सदस्य सरकार की तरब से नियुक्त किये जाते हैं, इस बिल के पास होने के बाद सिनेट और सिन्डिकेट सदस्य खत्म हो जाएगे गुजरात के सूलह युनिवर्सिटी में अभी आठ में सीनेट और सिंडिकेट की मौजुदगी है 2009 के बाद बनी सभी युनिवर्सिटी में बॉर्ड आफ गवर्नांस है Bureau Report GSTV